कैसे हैं मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल KCLTutorial में। और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक और नया टॉपिक। अगर आप पढ़ रहे हैं, सब्जेक्ट का नाम है एनडीडीएस, ठीक है, नोवेल ड्रग डिलीवरी सिस्टम। और उस सिस्टम में हम लोग यूनिट नंबर थ्री पढ़ रहे थे। यूनिट नंबर थ्री में कुल तीन चैप्टर थे। चैप्टर नंबर वन था टीडीडीएस, हमने खत्म कर लिया है। आज हम पढ़ेंगे GRDDS के बारे में। जी हाँ, GRDDS पूरा नाम है gastro retentive drug delivery system. Gastro मतलब हमारा पेट, जैसे कि आपको सामने फिगर में दिख रहा है, पेट दिख रहा है। रिटेंटिव मतलब जो वहां पे रुके, काफी देर तक स्टे करे, रुके। डीआरडीडीएस यानी ड्रग डिलीवरी सिस्टम, यानी कोई ऐसी दवा जो हमारे पेट में देर तक रुके, यानी इसमें ऐसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हम करेंगे जो दवा हमारे गैस्ट्रो में रिटेंशन टाइम जिसका बढ़े, रिटेंशन टाइम मतलब ज्यादा देर तक रुकने की क्षमता बढ़े, ठीक है। जैसे एग्जाम के तौर पे इसको एक तरह समझिए, जैसे मान लीजिए कि आपका आ, कोई भी चीज है, जैसे मान लीजिए हम सिंपल सी बात कहें कि आपके कॉलेज में कोई एक टीचर है जो बहुत अच्छे पढ़ाते हैं। हर कॉलेज में एक दो टीचर होते हैं जो बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, बाकी एक दो होते हैं जो बहुत खराब पढ़ाते हैं, और बीच वाले बाकी मीडियोकर होते हैं। देखिए मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये हर कॉलेज का सिस्टम है। एक दो टीचर बहुत अच्छे होते हैं, तो वो जो टीचर बहुत अच्छे हैं वो जितनी देर तक आपकी क्लास में रुकेंगे आप उतना ज्यादा सीखेंगे, और वो जितना कम टाइम आपके रुकेंगे उतना कम रुकेंगे। तो किसी भी जुगाड़ से अगर हम उस टीचर को देर तक उसकी क्लासेस लगाने की प्रयास करें कि उस टीचर की क्लासेस ज्यादा देर तक लगे, लंबी लगे, तो बच्चों के लिए ज्यादा फायदेमंद है, बच्चे ज्यादा सीखेंगे, उनको सब्जेक्ट नॉलेज बढ़ेगी। उसी तरह से जो दवाइयां हमारे पेट में जल्दी से मेटाबोलाइज जाती है, जल्दी से फर्स्ट पास मेटाबोलाइज जाती है, या जल्दी से हमारे, क्योंकि हमारे पेट में भरा है स्टमक में एसिड, एसिड में तुरंत डिग्रेड हो गई, तुरंत मेटाबोलाइज हो गई, एब्जॉर्ब हो गई, तो वो हमारे देर पेट में देर तक नहीं रह पाती। जब देर तक नहीं रहेगी तो उसकी अवेलेबिलिटी कम हो जाएगी, ड्रग का लोकल एक्शन तो बिल्कुल नहीं होगा, वो तुरंत कहाँ पहुंच जाएगी, ब्लड में। हमें चाहिए कि ब्लड से पहले जो पेट में अल्सर है, इंटेस्टाइन में कोलन है, यहाँ पे जो कुछ कोलाइटिस है, जो लोकल प्रॉब्लम है जीआईटी में, यानी पेट में और इंटेस्टाइन में, उसको दूर करें ब्लड में पहुंचने से पहले, लोकल एक्शन करे, तो वो क्योंकि तुरंत मेटाबोलाइज होगी, तुरंत एब्जॉर्ब होगी, ब्लड में पहुंच जाएगी, तो वहां पे लोकल एक्शन नहीं कर पाएगी। तो हम एक ऐसा जुगाड़ करेंगे, ऐसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे कि वो दवा हमारे पेट में ज्यादा देर तक रुके एब्जॉर्ब होने से पहले, मेटाबोलाइज होने से पहले। क्लियर हो गया? This is called gastro retentive drug delivery system G R D D S. यानी हम कुछ ऐसा जुगाड़ करेंगे कि वो हमारे पूज्य गुरुजी, वो हमारे टीचर हमारे क्लास में बहुत देर तक रुके। अब आपको क्या बताना है, अपने क्लास कॉलेज के सबसे बेस्ट टीचर का नाम comment section में लिखना है और लिखता है कि वो टीचर आपको क्या पढ़ाते हैं। मैं देखना चाहता हूं कि कैसे कौन से अच्छे अच्छे टीचर है कि आपको जो आप जो आपके फेवरेट है, ठीक है, तो उनका नाम comment section में जरूर लिखेगा। चलिए मैं शुरू करता हूं इस टॉपिक को। तो इस टॉपिक का सबसे पहले दोस्तों हम सिलेबस देख लेते हैं। सिलेबस क्या है, देखिए syllabus unit chapter number two unit three का आपके सिलेबस में जो भी है अपना सिलेबस यहाँ से आप मैच करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका डेफिनेशन जान लेते हैं कि दोस्तों जब डेफिनेशन जानते हैं कि what is the G R D D S, तो टॉपिक है इंट्रोडक्शन।
तो पहला पॉइंट मैं लिख रहा हूं, उसको सुनिए। <coughs> Sorry, gastro retentive drug delivery is an approach to prolong gastric residence time, यानी एक ऐसा तरीका है जिसके द्वारा हम पेट में दवा के रुकने के समय को, उसके रहने के टाइम को बढ़ाते हैं, प्रोलॉन्ग करते हैं। देयरबाय इसलिए targeting site specific drug release in upper G I T for local और सिस्टमिक इफेक्ट। जी I T के अपर पोर्शन में, अपर यानी स्टमक का अपर पोर्शन या आपके इंटेस्टाइन का upper portion, small large intestine के, वहां पे अगर कोई दिक्कत है, लोकल एक्शन करना है या सिस्टमिक एक्शन करना है, उसके लिए इस मेथड का उपयोग सबसे ज्यादा किया जाता है। G R D D S dosage form can remain in gastric region for long period and hence significantly prolong the gastric retention time for drug. क्योंकि ये दवाएं बहुत देर तक हमारे जी I T में रुकती हैं, इससे जी आर टी बढ़ता है यानी गैस्ट्रिक रिटेंशन टाइम बढ़ता है और ड्रग का लोकल एक्शन भी वहां पे इनहांस होता है। ये पहला इंट्रोडक्शन पार्ट हो गया। दूसरा पार्ट हम देखते हैं, G R D D S system provide efficient means of enhancing the viability and control delivery of many drug. यानी अगर हम ये टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी भी ड्रग को हम जी आर डी डी एस बना सकते हैं दोस्तों, तो उसका सबसे बड़ा फायदा क्या होने वाला है कि हम ड्रग की बायोअवेलेबिलिटी को बढ़ा सकते हैं और उसको कंट्रोल रिलीज कर सकते हैं। जो दवा बहुत जल्दी रिलीज होके हमारे बॉडी में मेटाबोलाइज हो रही थी, उसके टाइम को हम बढ़ा सकते हैं, कंट्रोल रिलीज कर सकते हैं, ये अलग फायदा है। The concept involved in D R D D S increasing the gastric retention time. Main focus है G R T को बढ़ाना, गैस्ट्रिक रिटेंशन टाइम को इंक्रीज करना। Drug which require, require increase in viability and control delivery can be formulated by this method. जिस ड्रग का हमको बायोअवेलेबिलिटी बढ़ाना हो, कंट्रोल रिलीज बनाना हो, इस मेथड का इस्तेमाल करके हम उसको बहुत ही अच्छे तरीके से बना सकते हैं। ठीक है, अब हम आगे बात कर लेते हैं दोस्तों, थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि अब इसमें क्या कौन कौन सी ऐसी दवाइयां हैं जिसके लिए हमको जी आर टी बढ़ाना है, गैस्ट्रिक रिटेंशन टाइम बढ़ाना है, ऐसी कौन सी दवाइयों के लिए ये सुटेबल है इस मेथड का इस्तेमाल करना। तो कौन कौन सी प्रॉपर्टी होती ऐसी दवाइयां जिसका इस्तेमाल हम चाहते हैं कि जी I T के अपर पार्ट में, प्रॉक्सिमल पार्ट में हो। आपको पता है प्रॉक्सिमल डिस्टल पार्ट होता है ना, ऊपरी पार्ट को प्रॉक्सिमल, नीचे वाले पार्ट को डिस्टल पार्ट कहते हैं। तो प्रॉक्सिमल पार्ट में जिसका इस्तेमाल हो रहा, उस दवाओं का इस्तेमाल हम जी आर डी डी एस के द्वारा कर सकते हैं। दूसरा, ऐसी दवाइयां जो लेस सॉल्युबल हैं और जो एल्कलाइन पी एच पे खराब हो जाती है, यानी हमारे पेट में तो स्टमक एसिड है, पेट से आगे बढ़े कहाँ जाएगा, इंटेस्टाइन में, और इंटेस्टाइन में जब पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट करके नीचे आएगा तो वहां पे एल्कलाइन पी एच होता है। कुछ दवाइयां एल्कलाइन पी एच पे खराब हो जाती है, तो वो एल्कलाइन पी एच तक पहुंचने से पहले काफी देर तक स्टमक में बना रहे, तो ऐसी दवाओं के लिए हम जी आर डी डी एस का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगली बात है, ऐसी ड्रग जो अलग अलग, जिसका गैस्ट्रिक एम्प्टिंग टाइम अलग अलग होता है, यानी पेट में कौन देर तक रुकता है, कौन कम देर तक रुकता है, वो उसके डिपेंड है, वो अगर उसके लिए भी हम GRDDS बना सकते हैं। लोकल और sustain activity drug delivery to the stomach and proximal small intestine to the certain condition. Small intestine के प्रॉक्सिमल भाग में, इसके साथ साथ किसी भी लोकल एक्शन, मान लो इंटेस्ट किसी को अल्सर हो गया, कोलाइटिस हो गया, तो जीआईटी में जो लोकल एक्शन के लिए हम इस दवाओं का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर किसी को एच पायरोली का इन्फेक्शन है जो कि पेप्टिक अल्सर कॉज करता है, तो उस केस में भी हम दवाओं को GRDDS के फॉर्मुलेशन में बना सकते हैं। ये तो है अप्रोच किन दवाओं का हम बनाते हैं। आगे हम देख लेते हैं कौन कौन सी ऐसी दवाइयां हैं जो पोटेंशियल कैंडिडेट हैं, जो उसको हम GRDDS बनाना ही बनाना चाहिए, क्योंकि इससे अच्छा कोई और मेथड नहीं। ठीक है, तो ऐसा ड्रग जिसको हम स्टमक में लोकल एक्शन के लिए इस्तेमाल करें, पहला। ऐसा ड्रग जिसका स्टमक में थेरेपेटिक इंडेक्स लो है, यानी जिसका थेरेपेटिक विंडो क्या है लो, यानी कि इसका ड्यूरेशन कम है, यानी इससे ऊपर टॉक्सिक, इससे नीचे not effective, तो बीच का जिसका थेरेपेटिक विंडो बहुत कम होता है, नैरो होता है, उसके लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा दवाइयां जो इंटेस्टाइन में अनस्टेबल है, कोलोन के एनवायरनमेंट में, कोलोनिक एनवायरनमेंट में, उसके लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ऐसा ड्रग जो हमारे कोलन के अंदर जाके माइक्रोब्स को इफेक्ट करते हैं, पीएच वैल्यू को एग्जिबिट करते हैं, ऐसी दवाओं के लिए भी हम आराम से GRDDS बना सकते हैं। चलिए एडवांटेज की बात कर लेते हैं, क्या फायदे हैं बनाने के GRDDS के दोस्तों। तो फायदा नंबर वन कि ये आपके बायोअवेलेबिलिटी को इंप्रूव करेगा, ठीक है। दूसरा, डोजिंग फ्रीक्वेंसी को रिड्यूस करेगा, क्योंकि ये कंट्रोल्ड रिलीज है। आप जो टैबलेट एक बार दिन में तीन बार खाते थे, अब हो सकता है आपको दिन में एक बार खाना पड़े या हफ्ते में भी एक बार खाना पड़े, क्योंकि वो GRDDS. दूसरा, the system minimize fluctuation of drug concentration, क्योंकि आप बार बार दवाइयां खाएंगे तो ब्लड कंसंट्रेशन में बढ़ेगा, कभी घटेगा, कभी बढ़ेगा, कभी घटेगा, this is called fluctuation. तो फ्लक्चुएशन जो है वो नहीं होगा अगर आप इसका इस्तेमाल करते। तीसरा फायदा। चौथा, इस सब का हम ड्रग को टारगेट कर सकते हैं किसी पर्टिकुलर साइट पे। मान लीजिए स्टमक में अल्सर है, इंटेस्टाइन में कोलन में अल्सर है, उस पर्टिकुलर एरिया को हम टारगेट करके इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लोकल एक्शन भी बना सकते हैं, एंटासिड की टैबलेट्स आती हैं, उसको खा के हम लोकल एक्शन के लिए प्रोड्यूस करते हैं। साइड इफेक्ट कम से कम कर सकते हैं इस दवा का इस्तेमाल करके, सस्टेन्ड रिलीज को बना सकते हैं। सबसे सेफेस्ट रूट है एडमिनिस्ट्रेशन का, कोई नुकसान नहीं होता, और ये इकोनॉमिक भी हो सकता है, सस्ता भी है, इसलिए बहुत महंगी वाली बात इसमें नहीं है। ठीक है, कुछ बुराइयां भी हैं, सबकी होती हैं, मेरी भी होगी, आपकी भी होगी। तो बात कर लेते हैं डिसएडवांटेज की। ठीक है, तो इसका देखिए, इसका सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, इस दवा को खाने के लिए आपको ढेर सारा पानी पीना होगा। आप नॉर्मल एक दवा खाते हैं तो आधे गिलास पानी पीते हैं, इसको खाने के लिए आपको कम से कम एक दो ग्लास पानी पीना। जितना ज्यादा वाटर हमारे पेट में जाएगा उतना ये रिटेंशन रहेगा, उतनी देर तक ये फ्लोट करेगा, उतनी देर तक हमारी बॉडी में बना रहेगा। तो पहला ज्यादा पानी पीना पड़ेगा। अब किसी को प्रॉब्लम है यूरिया ब्लड प्रेशर की, किसी को प्रॉब्लम है यूरिनेशन की, उस केस में दिक्कत होगी क्योंकि उसको ज्यादा पानी पीना पड़ेगा। दूसरा, ऐसी ड्रग जिसकी सॉल्युबिलिटी या स्टेबिलिटी जीआईटी में कम अच्छी है, उसके लिए दवा बनाना सही नहीं, क्योंकि आप बनाएंगे जीआईटी में रुकना ही रुकना है, जितनी देर जीआईटी में रुकेगा उतना ज्यादा नुकसान करेगा, उसको नहीं बना सकते। ऐसी ड्रग जिसका फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म बहुत तेज होता है, वो इसके लिए ठीक नहीं है, क्योंकि बहुत देर तक अगर रुकेगा तो और ज्यादा मेटाबॉलिज्म होगा और खराब होगा। जैसे एग्जांपल है निफेडिपिन, ठीक है, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर। आगे बात करते हैं ऐसी ड्रग जो हमारे पेट में ज्यादा देर रुकने पर हमारे पेट को खराब कर सकता है, जैसे कि एस्पिरिन, एनएसिड्स, पैरासीटामोल, ये सब क्या है, पेट में गैस्ट्रिक अल्सर काज कर सकते हैं। तो अगर ये देर तक और रुकेंगे हमारे पेट में तो और नुकसान करेंगे, इसलिए इसको हम इसमें इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसके अलावा जो हमारे जो हमारे जी I T में वेल एब्जॉर्ब होते हैं, जैसे कि आइसोसॉर्बाइड, डाइनाइट्रेट, निफेडिपिन, इन सब के लिए भी हम ऐसा इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि ऑलरेडी हमारे पेट में एब्जॉर्ब हो रहे हैं। चलिए अब हम बात करते हैं अप्रोचेस की, कैसे क्या क्या टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करके, क्या जुगाड़ फिट करके, कौन कौन से टेक्नोलॉजी मेथड का इस्तेमाल करके हम GRDDS बना सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, हमारा मेन मुद्दा है ऐसी दवाइयां बनाना जो हमारे स्टमक में, हमारे इंटेस्टाइन में देर तक रुके, ठीक है। तो ऐसे हम कौन कौन से अप्रोच इस्तेमाल कर सकते हैं, कौन कौन से मेथड, कुल चार मेथड है। उन चारों मेथड में हम पहला फ्लोटिंग है, दूसरा बायोडेसी है, ठीक है, और तीसरा आप देखेंगे वहीं पे हमारा फ्लोटिंग के बाद बायोडेसी है, एक दो और है, <laughs> मुझे नाम नहीं याद आ रहा है। चलिए मैं आगे देखता हूँ, फिर आपको डिस्कस करता हूँ कौन कौन से ऐसे पार्ट हो सकते हैं। तो चलिए पहले बात करते हैं हम लोग फ्लोटिंग सिस्टम की। देखिए फ्लोटिंग सिस्टम को लो डेंसिटी सिस्टम भी कहते हैं। लो डेंसिटी एक, हाँ हाई डेंसिटी सिस्टम भी है। तो फ्लोटिंग का मतलब है तैरना। देखिए ध्यान समझिए, जैसे एक कोई लकड़ी, कोई लोहे का टुकड़ा है, उसको हमने पानी में फेंक दिया, डूब गया, ठीक है, तो डूब गया, बहुत देर तक पानी के सरफेस पे नहीं रहा, वो बॉटम पे जाके बैठ गया। अगर उसी लोहे के टुकड़े का हम नाव बना दें, अब पानी में फेंकेंगे, वो बहुत देर तक पानी के ऊपर रहेगा, जब तक पानी उसके ऊपर ना आए, यानी वो फ्लोट करता रहेगा। यानी उसी तरह से हम ऐसी कोई दवाई बना दें जो लो डेंसिटी की हो। डेंसिटी लो कितना होना चाहिए, जो हमारे पेट के अंदर एच सी एल भरा है, जो लिक्विड भरा है, उसकी डेंसिटी से अगर हमारे ड्रग की डेंसिटी कम होगी तो वो डूबेगा नहीं, वो तैरता रहेगा, ठीक है। तो उसी तरह से ये दवाओं का सिस्टम क्या है कि दवाओं में कुछ ऐसे पॉलीमर यूज करो, कुछ ऐसे केमिकल यूज करो जिसकी डेंसिटी हमारे पेट के स्टमक की लिक्विड के डेंसिटी से कम हो, ताकि वो फ्लोट करे। और आपको स्ट्रक्चर, आपको दोस्तों यहाँ फिगर दिख रहा है, इस फिगर में आप देखिए कि आ, फिगर में कि यहाँ पे एक टैबलेट है जो कि लिक्विड के ऊपर फ्लोट कर रहा है, ये डूब नहीं रहा है। डूबेगा तो जल्दी एब्जॉर्ब होगा, मेटाबॉलिज्म, फ्लोट करेगा धीरे धीरे एब्जॉर्ब होगा, ठीक है। तो पहला मुद्दा क्या है कि the bulk density lower than the gastric fluid, gastric fluid के डेंसिटी से लो होना चाहिए ताकि लंबे समय तक ये फ्लोट करते रहे, without affecting the gastric emptying rate and drug release. Drug release को बिना अफेक्ट किए हुए हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी चीजें सामने लिखी हुई है, आप वहां से देखें। देखिए ध्यान दीजिए, डेंसिटी कितनी होनी चाहिए, एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब से कम, क्योंकि हमारे जो स्टमक की डेंसिटी है वो one point one something gram centimetre cube होती है, उससे कम होगा तो बेहतर है कि हम बहुत अच्छा अप्रोच बना सकते हैं। चलिए आगे देख लेते हैं। जो फ्लोटिंग सिस्टम एग्जाम में बहुत डिटेल पूछता है, इसलिए आपको डिटेल पढ़ाने जा रहा हूँ। फ्लोटिंग सिस्टम जो ड्रग होता है डेंसिटी लो होनी चाहिए, पहली चीज आपने देख लिया, जो हमने वहां पे देखा। अगर देखते हैं after release of drug the residual system is emptied from the stomach. जब ड्रग रिलीज करेगा तो जो हमारे स्टमक से जो ड्रग है वो एम्प्टी होने पर ड्रग का सारा मटेरियल बाहर निकलेगा, जिससे क्या होगा, जीआरटी बढ़ेगा। जीआरटी मतलब गैस्ट्रिक रिटेंशन टाइम। जैसे गैस्ट्रिक रिटेंशन टाइम बढ़ेगा ड्रग का कंसंट्रेशन भी ऑटोमेटिक बढ़ना शुरू हो जाएगा, ठीक है। और हमको कुछ beside a minimum gastric content needed to allow the proper achievement of the buoyancy retention period principle. देखिए आपको uh, क्योंकि पेट में जो टैबलेट तैर रही है वहां पे एक बायोन्सी का प्रिंसिपल लगता है। बायोन्सी का प्रिंसिपल क्या कहता है कि देखो किसी भी टैबलेट जो कोई नाव जो नदी में तैर रही है उस पर दो फोर्स लगेगा, एक नीचे से पानी का फोर्स जो उसको ऊपर फेंक रहा है क्योंकि बायोन्सी फोर्स है, और एक फोर्स नीचे से जो ग्रेविटेशनल फोर्स है। तो जब भी बायोन्सी का फोर्स ज्यादा होगा, ग्रेविटेशनल फोर्स कम होगा, तो वो तैरेगा, और ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा बायोन्सी फोर्स कम, तो वो आराम से डूब जाएगा। बस इसी प्रिंसिपल पे काम करता है। ये प्रिंसिपल क्या है, चलिए हम इस प्रिंसिपल को थ्योरेटिकल मैथमेटिकली समझ लेते हैं। ये प्रिंसिपल है, ये डिपेंड करता है फॉर्मूले पे, जिसे बोलते हैं आर डब्ल्यू या इसको बोलते हैं टोटल वर्टिकल फोर्स या F equal to F buoyancy minus F gravity. मैंने कहा बायोन्सी फोर्स अपर साइड और ग्रेविटेशनल फोर्स डाउन साइड। तो F buoyancy minus F gravity, अगर इसकी वैल्यू पॉजिटिव में आती है, पॉजिटिव का मतलब क्या है, बायोन्सी फोर्स ज्यादा है, ग्रेविटेशनल फोर्स कम है, इस केस में ये फ्लोट करेगा, डूबेगा नहीं। लेकिन अगर इसकी वैल्यू माइनस में आती है, यानी ग्रेविटेशनल फोर्स ज्यादा है, बायोन्सी फोर्स कम है, तो वो डूबेगा। तो इसी फॉर्मूले पे बेस्ड होके हम फॉर्मूला निकालते हैं कैसे ये बनता है। तो आपके सामने ये पूरा स्ट्रक्चर बना हुआ, आप इसको देख लीजिएगा, जहां पे फॉर्मूला है F equal to F buoyancy minus F gravity, D F minus D S G V, ठीक है, जहां पे डीएफ फ्लूइड डेंसिटी है, डीएस ऑब्जेक्ट की डेंसिटी है, we volume है, G acceleration due to gravity यानी जी ग्रेविटेशनल फोर्स है, और जीएफ क्या है, गैस्ट्रिक फ्लूइड। ये फॉर्मूला देख लीजिएगा और इस फॉर्मूले को मैंने एक्सप्लेन कर दिया, इसको अपनी कॉपी में बना लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं। जो आपका दोस्तों दो हमारा ये जो फ्लोटिंग सिस्टम है ये दो तरीके से काम करता है, यानी इसके दो सिस्टम है, ध्यान समझिएगा। मैं इसको मैं फिर से फर्दर क्लासीफाई कर रहा हूँ। दो सिस्टम है, एक नॉन एफरवेसेंट सिस्टम, एक एफरवेसेंट सिस्टम। ध्यान समझिएगा, यानी जो टैबलेट फ्लोट कर रही है उसको बनाने के दो तरीके हैं कि क्या उसमें हम मिलाएं कि वो तैरने लगे। तो एक है एफरवेसेंट, एक नॉन एफरवेसेंट। अगर उसमें हम कोई गैस भर दे, हवा भर दे, कोई वोलेटाइल लिक्विड भर दे ताकि उसकी हवा भर जाए, तो बैलून भाई उड़ता है कि हवा भर दोगे तो डेंसिटी कम हो जाएगी तो वो तैरेगा। तो अगर उसमें हम कोई लिक्विड में हवा भर रहे हैं, कोई गैस भर रहे हैं उस दवाई के अंदर, तो वो एफरवेसेंट सिस्टम है।
और अगर उसमें हम कोई हवा गैस ना भर के कुछ उसमें बैलून्स भर रहे हैं, कुछ पोर्स भर रहे हैं, या कुछ अलग केमिकल डाल रहे हैं, कुछ अलग एक्सिपिएंट डाल रहे हैं, जो हवा तो नहीं है, गैस तो नहीं है, लेकिन कुछ और है जो उसको तैरने में हेल्प कर रहा है, this is called non effervescent system. Clear हो गया? यानी फ्लोटिंग सिस्टम दो प्रिंसिपल पे काम करते हैं, एफरवेसेंट सिस्टम और नॉन एफरवेसेंट सिस्टम और एफरवेसेंट। क्लियर हो गया? एफरवेसेंट में गैस हवा भरी जाएगी और नॉन एफरवेसेंट कोई केमिकल भरा जाएगा। अब बात करते हैं पहला, this is the non effervescent system. अब इसमें केमिकल क्या होगा? इसमें कोई स्वेलिंग पॉलीमर होते हैं या बायोएडेशन पॉलीमर होते हैं जो हमारे पेट में जाते हैं, हमारे पेट के वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं और स्वेल कर जाते हैं, फूल जाते हैं। जब वो फूलते हैं तो ऑटोमेटिक क्या करते हैं, वो वेट को कम करते हैं, डेंसिटी बढ़ती है और वो तैरना शुरू कर देते हैं। ये नॉन एफरवेसेंट है। इसमें कौन कौन से पॉलीमर या केमिकल यूज करते हैं उसका नाम जान लेते हैं। हाइड्रोकोलाइट्स है, हाइड्रोफिलिक गम से, पॉलीसेकेराइड है, मैट्रिक्स फॉर्मिंग मटेरियल जैसे कि पॉलीकार्बोनेट, पॉलीक्राइलेट, पॉलीमेथाक्राइलेट, पॉलीस्टाइरीन जैसे बायोएडहेसिव पॉलीमर, जिसमें चिटोसन और कार्बोपॉल बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया जीपैट वगैरह में। ये नॉन एफरवेसेंट पॉलीमर ये मिलाए जाते हैं। ये भी दो प्रकार के होते हैं non effervescent, hydrodynamically balance system और माइक्रो बैलेंस। ठीक है, तो हाइड्रोडायनामिक क्या है, जो वाटर के एब्जॉर्ब करता है और वाटर में स्वेल करता है, वो हाइड्रोडायनामिकली है। और जिसमें छोटे छोटे बैलून्स होते हैं जो वाटर एब्जॉर्ब करके स्वेल करके बैलून का शेप ले लेते हैं, पॉलीमर के बैलून्स होते हैं, वो गुब्बारे होते हैं, वो हमारा माइक्रो बैलून है। बस नाम लिख लीजिए, इसको और डिटेल करने की कोई खास जरूरत नहीं है। हम बात करते हैं दूसरा एफरवेसेंट सिस्टम। मैंने आपको बताया पहले से कि इसमें एक्सिपिएंट के तौर पे हम कोई गैस या वोलेटाइल लिक्विड या वोलेटाइल ऑयल या कुछ भी चीज ऐसी भरते हैं, इनर्ट गैस वगैरह, जो इसको फुलाती है और हवा में तैराती है, ये होता है। ठीक है, ये भी दो प्रकार की होती है। अगर उसमें नंबर वन वोलेटाइल लिक्विड या वैक्यूम कंटेनिंग सिस्टम और दूसरा गैस जनरेटिंग सिस्टम। यानी पहले वाले में हम वैक्यूम बना के वोलेटाइल गैस भर देंगे और दूसरे वाले में कुछ ऐसा केमिकल डालेंगे जो पानी में जाने के बाद गैस रिलीज करेगा। जब गैस रिलीज करेगा तो ऑटोमेटिक फूल के वो बड़ा हो जाएगा। तो दो तरीके से यह होता है, नॉन एफरवेसेंट और एफरवेसेंट। मेरे ख्याल से आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो गया होगा। चलिए, ये पहला था फ्लोटिंग सिस्टम। दूसरा है bio adhesive system. Bio adhesive system देखिए क्या होता है दोस्तों। अब एक तरीका तो था हमारा जो पेट है, जो ये हमारा जो पेट का शेप है, इस पेट में लिक्विड तैर रही है। दूसरा तरीका है कि लिक्विड को डूबने से बचाने के लिए, क्योंकि डूबेगा, पानी में डूब जाएगा, तैरता रहेगा, धीरे धीरे एब्जॉर्ब होगा। अगर डूब गया, बुड़ुक बुड़ुक है ना, डूब गया, अगर डूब जाएगा तो जल्दी मेटाबोलाइज होगा, डिजॉल्व हो जाएगा। हम क्या करें, जो हमारा इंटेस्टाइन की वॉल है, जी I T है, इंटेस्टाइन है, स्टमक है, अगर उसके वॉल पे इस दवा को हम चिपका दें, ना तो पूरी तरह से डूबा रहेगा ना पूरी तरह से ऊपर रहेगा, दीवार पे चिपक जाएगा। तो जब दीवार पे चिपकेगा तो धीरे धीरे रिलीज होगा, ज्यादा देर तक रिलीज होगा, लंबे समय तक असर करेगा। जी हाँ, इसी सिस्टम को कहते हैं बायो एडहेसिव सिस्टम।
यानी हम यहाँ पे कुछ ऐसा बायो एडहेसिव यूज करेंगे, ऐसा गोंद यूज करेंगे, ऐसा गम यूज करेंगे, ऐसा फेविकोल यूज करेंगे जो ड्रग को हमारे स्टमक की वॉल से चिपका देगा। जब ड्रग को स्टमक की वॉल से चिपका देगा तो ड्रग धीरे धीरे रिलीज करेगा, ड्रग डूबेगा नहीं और गैस्ट्रिक रिटेंशन टाइम दवा का बढ़ जाएगा। कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। अब हमको यहाँ जानना है कि यहाँ पे हम कौन सा एडहेसिव यूज करते हैं। तो ये एडहेसिव बेसिकली सिंथेटिक पॉलीमर्स होते हैं, ठीक है, ये अलग अलग। बाकी जो मैंने आपको समझाया ऊपर ऑलरेडी नोट्स लिखा हुआ है, आप यहाँ से देख के लिख सकते हैं। चलिए, अब पॉलीमर के नेचर के आधार पर ये तीन प्रकार के बायोएडहेसिव सिस्टम होते हैं। पहला हाइड्रेशन मीडिएटेड एडिशन, दूसरा बॉन्डिंग मीडिएशन, तीसरा रिसेप्टर मीडिएटेड। नाम से लग रहा है, अगर वाटर को एब्जॉर्ब होने के बाद वो चिपकना शुरू किया तो हाइड्रेशन मीडिएटेड। अगर उसके अंदर कोई ऐसे भाई पानी में गया, हमारे स्टमक वॉल से कोई केमिकल बॉन्ड बना के चिपक गया तो बॉन्डिंग मीडिएटेड, और रिसेप्टर से जाके चिपक गया तो रिसेप्टर मीडिएटेड। ठीक है, तीनों के बारे में थोड़ा थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। तो पहला है हाइड्रेशन मीडिएटेड। तो सीधी सी बात है, ये पेट में जाएगा, वहां पे वाटर को एब्जॉर्ब करेगा, हमारे सरफेस से आगे चिपक जाएगा और देर तक लगा रहेगा। This is the hydration mediated adhesion. दूसरा बॉन्डिंग मीडिएटेड। अब बॉन्डिंग मीडिएटेड क्या होता है, ये हमारी बॉडी में जाएगा, हमारे सेल का जो सेल मेम्ब्रेन का एपिथेलियम सरफेस है वहां पे जाके डिफरेंट डिफरेंट बॉन्डिंग मैकेनिज्म के द्वारा, फिजिकल केमिकल बॉन्डिंग के द्वारा वहां पे जाके चिपक जाएगा। अब ये बॉन्डिंग भी दो प्रकार के हो सकते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी। अगर मजबूत बॉन्ड है तो कोवेलेंट बॉन्ड है, प्राइमरी बॉन्डिंग है, कमजोर बॉन्डिंग से जुड़ा है सेकेंडरी है तो आयनिक बॉन्डिंग है। इसके अलावा वॉन्डर वॉल बॉन्ड इंटरेक्शन भी होते हैं, और इस तरह से सारे के सारे केमिकल बॉन्ड के द्वारा ये हमारी बॉडी में चिपकता है और देर तक बना रहता है। ऑलरेडी नोट्स में सब कुछ लिखा हुआ, आप दोस्तों यहाँ पे देख के सारा कुछ लिख सकते हैं। मैं आपको बहुत आसान भाषा में सिर्फ और सिर्फ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए आगे डिस्कस करते हैं हम लोग। तीसरा सिस्टम हमारा दोस्तों हो गया इसी में रिसेप्टर मीडिएटेड। तो सीधी सी बात है कि हमारे सेल सरफेस पे बहुत सारे रिसेप्टर होते हैं जो ड्रग पर्टिकुलर रिसेप्टर जाके बाइंड करता है और बाइंड करके बहुत देर तक टिका रहता है, अपना काम करता है। एग्जाम्पल है कि जो हमारा जो टमाटर में जो लेसिटिन्स होते हैं वो शुगर मॉलिक्यूल रिसेप्टर्स जाके वहां पे जुड़ के काफी देर तक जुड़े रहते हैं। चलिए तीसरा सिस्टम है हाई डेंसिटी। देखिए पहला सिस्टम था लो डेंसिटी जिसको हमने फ्लोटिंग कहा, अब हाई डेंसिटी। अब दोस्तों ये तो बात है कि अगर हाई डेंसिटी होगा तो डूब जाएगा, तो हम हाई डेंसिटी क्यों बना रहे हैं, क्या बात होगी हाई डेंसिटी बनाने का? अब कहानी समझो। हमें पता है कि जब कोई दवा हमारे पेट में जाती है तो पेट में डूब के एब्जॉर्ब कहाँ जाती है, स्टमक में और इंटेस्टाइन में, और इंटेस्टाइन में यूं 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 ऐसे घुमा, ये ऐसे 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 से घूमता है ना, इसे क्या बोलते हैं, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। अगर कोई ड्रग ज्यादा भारी है, अब कहानी समझना, कोई ड्रग, कोई एक कागज की नाव बना लो या कोई एक पाइप बना लो, ऐसे ऐसे ऐसे, कोई हल्की चीज डालो तुरंत निकल जाएगी, बहुत भारी चीज डालो जिसकी डेंसिटी उसके अंदर की लिक्विड की डेंसिटी से बहुत ज्यादा है, तो वो धीरे धीरे आगे बढ़ेगा, वो उसके लिक्विड के फ्लो में नहीं बढ़ेगा, वो अपनी फ्लो से बढ़ेगा। बस यही कॉन्सेप्ट लगाना है कि जो इंटेस्टाइन में जो फ्लूइड भरा है उसका डेंसिटी क्या है, करीब one point two one point one के आसपास है ग्राम सेंटीमीटर पर क्यूब। आप जो ड्रग बनाइए उसकी डेंसिटी को बढ़ा के करीब two point five gram centimetre cube तक ले जाइए। जब आप इतनी ज्यादा डेंसिटी पे रखेंगे तो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट जब होगा तो उस पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट में ड्रग धीरे धीरे आगे बढ़ेगा। जब धीरे धीरे आगे बढ़ेगा तो जीआरटी तो बढ़ गया ना बच्चों, गैस्ट्रिक रिटेंशन टाइम तो बढ़ गया ऑटोमेटिक। जी हाँ, हमें वही तो करना है, ड्रग का गैस्ट्रिक रिटेंशन टाइम बढ़ाना। तो सीधा सा कॉन्सेप्ट है, हमें ऐसा बनाना है, कोई पॉलीमर यूज करना है जिससे इसकी डेंसिटी कम से कम तीन ग्राम सेंटीमीटर क्यूब तक पहुंच जाए या ढाई तक तो पहुंच ही जाए। ये मेन मुद्दा है। कुछ इसके नुकसान क्या है, ये बनाना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, इसको बनाने में खर्चे बहुत आते हैं, उसका फायदा जितना नहीं उससे ज्यादा उसका नुकसान मिलने लगता है, इसलिए इसका इस्तेमाल बहुत कम करते हैं। मैंने आपको सब समझा दिया भैया, यहाँ पढ़ो और सारा नोट्स बनाओ, आपके सामने लिखा हुआ है, क्योंकि मैं आपको बहुत आसान भाषा में सब समझा चुका हूँ। अब आप पढ़ेंगे तो आपको एक एक लाइन का मतलब जरूर समझ में आएगा। चलिए अब बात करते हैं एप्लीकेशन का, क्या क्या इसकी एप्लीकेशन है, नोट्स आपके सामने लिखा। पहला एप्लीकेशन बायोअवेलेबिलिटी। सीधी सी बात है कि ड्रग की बायोअवेलेबिलिटी बढ़ेगी। बायोअवेलेबिलिटी का मतलब है कितना ज्यादा ड्रग हमारे ब्लड में पहुंच रहा है। भाई जितना देर तक जीआरटी में रहेगा उतना ज्यादा अच्छा एब्जॉर्प्शन होगा, जितना ज्यादा अच्छा एब्जॉर्प्शन होगा उतना ज्यादा ड्रग हमारे ब्लड में जाएगा और बायोअवेलेबिलिटी उतनी ज्यादा बढ़ेगी। सब कुछ यही लिखा हुआ है, आपको यहां से देख के लिखना है। दूसरा, site specific drug delivery system. अगर हमें किसी ड्रग का एक्शन लोकल चाहिए, स्टमक में कोई दिक्कत है, अल्सर है, कोलन में कोई अल्सर है, कोलाइटिस है, इंटेस्टाइन में कोई दिक्कत है, तो अगर हमें लोकल यानी टारगेट करना है किसी साइट स्पेसिफिक, जीआईटी के किसी साइट पे हमको टारगेट करना है कि हमको ड्रग का एक्शन वहीं चाहिए, तो GRDDS से अच्छी मेडिसिन तो है ही नहीं बच्चों। GRDDS बनाइए, ये site specific drug delivery system देता है, ये कंट्रोल देता है। एग्जांपल दिया है फ्यूरोसेमाइड वगैरह का, यहाँ पे आप नोट्स देख के लिखिए, मैं आपको बस मुद्दा समझा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं सस्टेन ड्रग डिलीवरी। अगर आप चाहते हैं कि ड्रग का असर बहुत लंबे समय तक बना रहे, ड्रग धीरे धीरे हमारी बॉडी में रिलीज होता रहे, तो भैया सस्टेन ड्रग डिलीवरी बहुत अच्छा कहाँ मिलेगा, इससे अच्छा कहाँ मिलेगा। तो क्या करता है system, dose large and passing from pyloric open is prohibited. ठीक है, जो पाइलोरिक से ड्रग पास होता है वो प्रोहिबिट रुक जाएगा, जिससे ड्रग जो है धीरे धीरे रिलीज होना शुरू करेगा, जिससे हमारे बॉडी में सोलह घंटे से अठारह घंटे तक इसका ड्रग में सिस्टम बना रहेगा। इनहांसमेंट ऑफ एब्जॉर्प्शन, सीधी सी बात है, बायोअवेलेबिलिटी क्यों बढ़ रही है, क्योंकि एब्जॉर्प्शन बढ़ रहा है, क्योंकि लंबे समय तक टिक रहा है, ज्यादा एब्जॉर्ब हो रहा है, ज्यादा हमारे स्टमक में डिसॉल्व हो रहा है, तो ज्यादा अच्छा एब्जॉर्प्शन होगा। ड्रग का एब्जॉर्प्शन भी बहुत अच्छा होता है इस सिस्टम में। ये इसका अगला एप्लीकेशन है। And the last one, minimize adverse activity of the colon.
कोलन के अंदर जाके जो एडवर्स एक्टिविटीज होती थी, जो ड्रग आपका जो स्टमक में जाके जो बहुत से ड्रग कोलन में पहुंच ही नहीं पाते थे, क्योंकि कोलन में जाते जाते ड्रग मैक्सिमम खत्म हो जाती थी, ब्लड में पहुंच जाती थी, तो कोलन में उसका लोकल एक्शन नहीं आ पाता था। तो एडवर्स एक्टिविटी जो कोलन में हो रही थी वो उसको मिनिमाइज करेगा, ड्रग मैक्सिमम टाइम तक वहां पहुंचेगा और सबसे अच्छा असर करेगा। तो दोस्तों ये मैंने आसान भाषा में कोशिश की आपको खत्म करने की। हम लोगों ने GRDDS पढ़ लिया, gastric retention drug delivery system. अब इस यूनिट में, यूनिट नंबर थ्री में एक चैप्टर और रह गया, नेजो पल्मोनरी ड्रग डिलीवरी सिस्टम, यानी नाक की बात हो रही है, नेजल ड्रॉप्स की बात हो रही है, उसको खत्म करेंगे और हम लोग यूनिट नंबर थ्री को खत्म करेंगे। और आपसे वादा है कि इसी हफ्ते मैं इसके चार और पांच दो यूनिट खत्म करूंगा, यानी इस हफ्ते हम लोग एनडीडीएस भी खत्म करेंगे। बचेगा एक सब्जेक्ट इंस्ट्रूमेंटल एनालिसिस, वो भी अगले हफ्ते का टारगेट है, आपके एग्जाम से पहले पहले खत्म करना है। पढ़ते रहिए, लिखते रहिए, मस्त रहिए। कोई दिक्कत हो तो comment section में जरूर पूछिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much, take care, bye.